नमस्कार, प्रणाम, हर हर महादेव। मैं आप लोग का दोस्त वैद्य मनोज सिंह मौर्य आप लोगों के बीच एक आज अद्भुत पौधा लेकर के आऊँगा, जिसे चमत्कार ही समझें। आज तक बहुत से लोग उसको कचरा समझते आए हैं, लेकिन मैं आज उसका नाम, पत्ता, डंठल, उस पौधे का पंचांग मैं दिखाऊँगा आप लोगों के बीच, और कुछ उसका खासियत है वो भी बताऊंगा। तो जो भी भाई बंधु हमारे इस चैनल पर नए हैं, आयुर्वेदिक जंगल परिचायिका में, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऑल नोटिफिकेशन को दबा दें, और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों मित्रों के पास शेयर भी ज़रूर करें, ताकि दूसरे लोग भी इससे परिचित हो सकें। चलिए मैं आप लोगों को लेकर के चलता हूँ।
तो चलिए मैं आप लोगों को इस धतूरा के पौधे से आप लोगों को मैं परिचित करा दूं। तो हम यहाँ पर सफ़ेद धतूरे की बात कर रहे हैं। परिचय और पहचान बता दूं। सफ़ेद सफ़ेद धतूरे को संस्कृत में कनकुन्मत, कनक कौतुफल, श्वेत धतूरा इत्यादि नामों से जानते और पहचानते हैं। सफ़ेद धतूरा काले धतूरे के पौधे के समान होता है। <clears throat> यह भी समस्त भारतवर्ष में जंगलों व बंजर भूमि में पाया जाता है। इसमें व काले धतूरे में फ़र्क इतना है कि इसके फूल सफ़ेद होते हैं। तो चलिए दोस्तों मित्रों, यह इसका पत्ता है और देखिए काले धतूरे का भी पौधा हम दिखा रहे हैं और ये इसका फूल सफ़ेद है। काले धतूरे का फूल काला है, <clears throat> अभी हुआ नहीं है। मैं बहुत जल्द इसका भी वीडियो आप लोगों के बीच डालूंगा। तो जो भी भाई बंधु हमारे इस चैनल पर नए हैं, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक कमेंट शेयर अवश्य करें। तो चलिए मैं इसका गुण और धर्म बता दूं। यह भी काले धतूरे की तरह कड़वा, कसैला तथा व्यवहार में गर्म होता है। यह पागल कुत्ते के काटने, कान में पीप बहने, उन्माद रोग व पागलपन को दूर करने में इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका औषधीय परिचय मैं बता दूं। अतिसार, रक्तसार, रक्त अतिसार और चर्म रोग में भी यह लाभदायक होता है। छाती की जलन व सलीपत की बीमारी में लाभदायक है। इसके पत्ते, जड़ और बीज तीनों औषधीय में काम आते हैं। यह पागलपन में उपयोगी माने जाते हैं। प्रतिशय और मस्तिष्क की बीमारी वाले ज्वर में, रक्तसार में और चर्म रोग में भी यह उपयोगी है। छाती में प्रदाह में हल्दी और धतूरे के फल से तैयार किया हुआ लेप बहुत जल्द लाभ पहुंचाता है। सफ़ेद धतूरे की जड़ को दूध में उबालकर उस दूध को धोए हुए घी और अन्य औषधियों के साथ पागलपन को दूर करने के लिए उपयोग में लिया जाता है। धतूरे के बीज सलीपद की बीमारी में उपयोगी हैं। टांग की पीड़ा में भी ये बहुत लाभदायक है। इन बीजों को, इनके बीजों को प्रातःकाल ठंडे पानी के साथ साथ चावल से लें, लेकर एक रत्ती की मात्रा में देना चाहिए। इसकी खुराक को धीरे धीरे बढ़ाना चाहिए। जिस ज्वर के साथ में जुकाम रहता हो या जिस ज्वर में मस्तिष्क के अंदर कुछ खराबी हो, उनमें यह वनस्पति उपयोगी है। इनके पत्तों को कुचलकर अथवा इनके बीजों को पीसकर तेल के साथ मिलाकर आमवात की सूजन, फोड़े, गठान और अवरुद्ध पर लगाने के काम में लेते हैं। धतूरे के पत्तों को पीसकर व उनका लेप बनाकर प्रदाह के स्थानों पर लगाते हैं। डायमाक के मतानुसार इनके फल अथवा इसके रस में अफीम और तेल मिलाकर एक लेप तैयार किया जाता है, जो कृमियों को नष्ट करने के काम के लिए लिया जाता है। यह यह परजीवी कीटाणुओं को भी नष्ट करता है। इसके गर्म किए हुए पत्ते आँखों पर बांधे जाते हैं तो आँखों की बीमारियों में फ़ायदा पहुंचता है। यह सिर दर्द, अंड वृद्धि को फोड़ों पर भी उपयोग में लिया जाता है। तो दोस्तों मित्रों, मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को यह जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। यही सफ़ेद धतूरा है, यह इसका फूल है, फल है। फल में कांटा होता है, पत्तियाँ चिकनी होती हैं और पीला धतूरा भी आता है। तो चलिए दोस्तों मित्रों, हमारे इस चैनल को शेयर सब्सक्राइब अवश्य करें ताकि दूसरे लोग भी इससे परिचित हो सकें। तो चलिए मैं आप लोगों से विदा लेता हूँ। तो धन्यवाद, फिर कल मिलता हूँ एक रोचक जानकारी के साथ। तो धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो।